I am your IT teacher. पिछले क्लास में हमने पढ़ा था एवोल्यूशन ऑफ Computer, जिसमें हमने जाना था हिस्ट्री ऑफ Computer और generation of Computer, characteristics of Computer and types of Computer, जिसमें हमने जाना था कि कौन-कौन से जनरेशन के Computer होते हैं और Computer किस-किस टाइप के होते हैं, जिसमें हमने माइक्रो Computer से सुपर कंप्यूटर्स तक के बारे में जाना था। ये है सेकंड लेसन और सेकंड लेसन इसका नाम क्या है? Software and its types. Okay, तो इसमें हम लोग जानेंगे Software के बारे में, Software क्या होता है और इसके कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। Okay, so the without delay let's start this chapter. You know that a computer works only if it is loaded with an operating system. आप लोग जानते हो कि Computer सिर्फ वर्क कर सकता है जब ये लोडेड हो ऑपरेटिंग सिस्टम से। Okay, but an operating system is a type of software. लेकिन ऑपरेटिंग, आपको पता है ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो क्या है, एक Software का टाइप है। Let us learn about the types of software. अभी हम लोग जानते हैं Software के बारे में आगे डिटेल में। Okay, as we know that our computer system is made of made up of two parts. हमारे Computer सिस्टम है दो चीज़ से मिलकर बना हुआ है। हम लोगों ने, अ, हम लोग, अ, प्रीवियस क्लास में इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। So the first one is hardware and the another one is software. Hardware और Software से मिलकर बना हुआ है। Hardware is the physical components of the computer. Understand? Hardware क्या है? फिजिकल कंपोनेंट है। फिजिकल कंपोनेंट मतलब ऐसा चीज़ जिसको हम छू सकते हैं, फील कर सकते हैं। Okay, that we can feel and touch. For examples keyboard, mouse, joystick, CPU, monitor, printer, pen drive, CD, DVD, ये सारी चीज़ें को हम लोग क्या कर सकते हैं, छू सकते हैं और टच कर सकते हैं और फील कर सकते हैं। Okay, but software is a part of the computer that we can not feel and touch, that we can not feel and touch. Software एक ऐसा पार्ट है Computer का जिसको हम ना तो छू सकते हैं और ना ही फील कर सकते हैं। ओके, एग्जाम्पल के लिए M S Paint, M S Word, M S PowerPoint, इन सब चीज़ों से आप रूबरू हो चुके हैं आपके प्रैक्टिकल क्लास में। ओके, लैब में, Computer लैब में। Computer is a machine that does not process any intelligence of its own. Computer एक ऐसा मशीन है जो खुद ब खुद काम नहीं कर सकता, किसी भी चीज़ को प्रोसेस नहीं कर सकता, प्रोसेस नहीं कर सकता है खुद ब खुद। ठीक है, इसे क्या चाहिए होता है, इसे चाहिए होता है कमांड। आगे देखते हैं कैसे। A computer without instructions is like a car without a driver. एक Computer जो है बिना इंस्ट्रक्शंस के, इसे क्या हो देना होता है, हम लोग को इंस्ट्रक्शन देना होता है। बिना इंस्ट्रक्शन के एक ऐसे कार की तरह है जो बिना ड्राइवर का है, बिना ड्राइवर का कार। समझ में आ रहा है ना कि मतलब पड़ा रहेगा, वो चलेगा नहीं। बिना ड्राइवर का कार चल सकता है क्या? नहीं। तो सेम टाइप से एक Computer एक ऐसा कार है जो बिना ड्राइवर का नहीं चल सकता, यानी कि कोई ना कोई इंस्ट्रक्शंस देने वाला होना ज़रूरी है, तभी वो रन कर सकता है। Okay, it requires a set of instructions given by us to work on. इसे क्या चाहिए? सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस चाहिए जो हम देते हैं इसे काम करते वक्त, ठीक है। This set of this sets of instructions are called programs. इसी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को क्या कहते हैं हम लोग? प्रोग्राम्स को कह-, कहते हैं। सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को समझ में आ रहा है ना, बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस का सेट, ठीक है। बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस मिलकर क्या बनाता है? प्रोग्राम बनाता है। अंडरस्टैंड? बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस मिलकर क्या बनाते हैं? Program. Understand? Software is the collection of such programs. और Software क्या होता है? कलेक्शन होता है इस तरह के प्रोग्राम्स का जो बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस से मिलकर बना, बना होता है, और बहुत सारे प्रोग्राम्स मिलकर क्या बनाता है? Software बनाता है। अंडरस्टैंड? तो ये कलेक्शन है बहुत सारे प्रोग्राम्स का। That tell the computer to perform operations like input process output. Input process output अब जानते हैं कि कोई भी Computer इसी मेथड पे काम करता है जिसको कहते हैं आईपीओ साइकिल। अंडरस्टैंड? यानी कि इनपुट प्रोसेस आउटपुट, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान देने योग्य क्या बातें हैं? यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि जो इंस्ट्रक्शंस हैं, है ना, बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस मिलकर क्या बनाते हैं? प्रोग्राम बनाते हैं, ठीक है। बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस मिलकर प्रोग्राम बनाते हैं और बहुत सारे प्रोग्राम मिलकर सेट ऑफ प्रोग्राम को क्या कहते हैं हम लोग? कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम को Software कहते हैं। बहुत सारे प्रोग्राम मिलकर Software बनाते हैं और यही प्रोसेस, यही जो है Software वो, अ, ऑपरेशंस, Computer ऑपरेशंस को परफॉर्म करता है, जैसे कि input process output. Understand? What is software? Software क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। The set of instructions given to the hardware to perform any task is software. जैसे मान लेते हैं कि हार्डवेयर को कोई भी काम को कंप्लीट करने के लिए जो इंस्ट्रक्शंस देते हैं हम, वो सेट, उस इंस्ट्रक्शन का सेट ही Software कहलाता है। अंडरस्टैंड? जैसे हम लोग जाने अभी कि सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस क्या कहलाता है? Software कहलाता है। तो वैसे सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो हार्डवेयर को काम करने के लिए, हार्डवेयर क्या है? वैसे सारे चीज़ जिसको हम छू सकते हैं, फील कर सकते हैं, है ना। जैसे कि, अ, keyboard, mouse, CPU, understand, CPU का जो, आ, वैसे पार्ट्स जिसको हम छू सकते हैं, है ना, मॉनिटर, ये सब सारी चीज़ें, ये क्या है? हार्डवेयर हैं, ठीक है। Set of instructions given to the hardware to perform any task in software, ठीक है, एनी टास्क इज Software. तो, आ, हार्डवेयर को जो भी हम इंस्ट्रक्शंस देते हैं, सॉर्ट ऑफ इंस्ट्रक्शंस, वो क्या कहलाता है? ओके, वो कहलाता है Software. Understand? Without software the hardware can not do anything. Software के बिना हार्डवेयर कुछ भी नहीं कर सकता। Understand? Software instructs the hardware to perform any task. Software instruct करता है हार्डवेयर को किसी भी टास्क को कंप्लीट करने में। Thus both hardware and software are dependent on each other for their working. तो हम ये कह सकते हैं कि दोनों चीज़, बहुत ज़रूरी है Computer को वर्क करने के लिए, यानी कि Computer में हार्डवेयर और Software होना बहुत ज़रूरी है। बोल सकते हैं कि Software के बिना हार्डवेयर जो है, अगर सिर्फ हार्डवेयर है बिना Software के तो वो डब्बा है, है ना। और एक Software बिना हार्डवेयर के काम नहीं कर सकता, ठीक है। जैसे मानते हैं हमने Software जैसे सेट ऑफ प्रोग्राम्स है तो वो कहाँ यूज़ होगा, वो यूज़ होगा हार्डवेयर को कमांड देने के लिए, हार्डवेयर को से काम निकालने के लिए यूज़ होता है। तो बिना हार्डवेयर के Software बेकार है और बिना Software के हार्डवेयर बेकार है। अंडरस्टैंड? आगे समझते हैं हम लोग टाइप्स ऑफ Software के बारे में। Software दो टाइप का होता है, पहला है सिस्टम Software और दूसरा है एप्लीकेशन Software. ओके, हम लोग समझते हैं। देखो Software कितने टाइप का है, दो टाइप का। पहला क्या है, Software जो है दो टाइप का है, सिस्टम Software और दूसरा एप्लीकेशन Software. सिस्टम Software के अंदर तीन तरह के Software आते हैं, जैसे कि operating system, language processor, utility software. Understand? ये तीनों मिलकर क्या बनाते हैं, सिस्टम Software को बनाते हैं। अंडरस्टैंड? एप्लीकेशन Software दो टाइप का होता है, पहला जनरल पर्पस एप्लीकेशन Software, दूसरा specific purpose application software. Understand? फिर हम लोग आते हैं सिस्टम Software के बारे में जानते हैं, ठीक है, कि सिस्टम Software क्या होता है। सिस्टम Software जो होता है, आप बेसिकली वो क्या होता है, सिस्टम Software वो पूरा जो है, मैं एक सेकेंड बता रहा हूँ। System software is defined as a collection of programs that controls the overall operations. ये पूरे ओवरऑल ऑपरेशंस को uh, क्या करता है, कंट्रोल करता है, ठीक है। ये कलेक्शन है बहुत सारे प्रोग्राम्स का जो सारे Computer के ओवरऑल मतलब सारे लगभग ऑपरेशंस को परफॉर्म करता है, ठीक, कंट्रोल करता है। And performance of the computer system, और Computer सिस्टम के परफॉर्मेंस को भी कंट्रोल करता है। Basically system software controls and manage the computer. Basically ये क्या करता है, सिस्टम Software कंट्रोल करता है और मैनेज करता है Computer को। Okay, the system software is an operating system. System software जो है ऑपरेटिंग सिस्टम है। आगे देखते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। आपने ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम सुना होगा। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? This is one of the most popular system software. ये सिस्टम Software मतलब मोस्ट पॉपुलर सिस्टम Software का एग्जाम्पल है। ऑपरेटिंग सिस्टम जो हिस्सा है वो पार्ट है किसका है, सिस्टम Software का। Understand? When the computer is started it starts with a software. जब भी Computer स्टार्ट होता है, है ना, तो वो एक Software के साथ स्टार्ट होता है। अंडरस्टैंड? समझ रहे हैं ना? This software is known as operating system. तो ये जो सिस्टम Software के साथ में स्टार्ट होता है उसी Software को हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। It enables the computer hardware to communicate with each other. ये क्या करता है, Computer हार्डवेयर को एनेबल करता है एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करने में। जैसे मान लेते हैं कि हमने माउस को ड्रैग किया तो वहाँ पर मॉनिटर में दिखता है ना, तो मॉनिटर में दिख रहा है क्योंकि ये एक दूसरे से अटैच है। और ये किसकी वजह से अटैच है, ये अटैच है ऑपरेटिंग सिस्टम की वजह से। अंडरस्टैंड? हम कीबोर्ड में कोई भी की प्रेस कर रहे हैं तो वह हमें मॉनिटर पे दिखता है वो प्रे की प्रेस होने के बाद, ठीक है। तो ये क्या है, आ, ये मतलब एक तरीके का कॉम्बिनेशन है दो हार्डवेयर के बीच में। तो ये जो कम्युनिकेशन है किसने कराया, ऑपरेटिंग सिस्टम ने कराया, अंडरस्टैंड। तो ये कम्युनिकेट करता है, कम्युनिकेट करने में हेल्प करता है and makes them to work together, इन लोगों को एक साथ काम करने में भी हेल्प करता है। और ये क्या करता है, it controls the entire working of a computer. जो Computer के अंदर जो इंटायर वर्किंग है, पूरा वर्किंग को कंट्रोल करता है operating system. It is an interface between the user and the hardware. ये यूज़र और हार्डवेयर के बीच में इंटरफेस होता है। मतलब जैसे मान लेते हैं कि अगर हमें कोई काम करना है तो हम हार्डवेयर का यूज़ करेंगे Computer में इनपुट देने के लिए या फिर आउटपुट रिसीव करने के लिए भी। तो यूज़र और एक तरीके से हार्डवेयर के बीच में जो इंटरफेस का काम करता है वो ऑपरेटिंग सिस्टम करता है, ठीक है। और उन्हें इनेबल करता है साथ में काम करने के लिए। Okay, and operating system acts like a head of the family. Operating system किसकी तरह काम करता है, हेड की तरह काम करता है फैमिली की, आ, है ना। जैसे मानते हैं फैमिली का हेड होता है ना, उसी जैसा काम करता है operating system. Who is responsible for overall management of the family, जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है पूरे मैनेजमेंट का। मतलब एक तरीके से बोले अगर Computer फैमिली है तो आ, कह सकते हैं कि कम फैमिली, उस फैमिली का हेड यानी कि Computer का हेड जो है वो कौन है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। समझ में आया, जो पूरे फैमिली को यानी कि पूरे Computer को मैनेज करता है। समझ में आया। अब ऑपरेटिंग सिस्टम का कुछ एग्जाम्पल मैं बताता हूँ आपको। आपने एंड्रॉयड का नाम सुना है? हाँ बिल्कुल, एंड्रॉयड जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। एंड्रॉयड, एंड्रॉयड क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। समझ में आ रहा। और आपने नाम सुना होगा विंडोज़ का, देखो ये जो विंडोज़ है ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम है। आपने आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम भी सुना होगा, आईफोन यानी कि I O S, I O S operating system, ठीक है। आपने और सुना होगा मैक ओ एस, यानी कि ये कहाँ यूज होता है, एप्पल के लैपटॉप्स में यूज होता है मैक ओ एस। और आई ओ एस कहाँ यूज होता है, आईफोन में, यानी कि एप्पल के फ़ोन में, ठीक है। और आपने सुना होगा लिनक्स, ठीक है, ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो जो हम Computer में यूज़ करते हैं वो मैक्सिमम विंडोज़ यूज़ करते हैं, ठीक है। जो हमारे स्कूल में भी कंप्यूटर्स हैं उनमें जो ऑपरेटिंग सिस्टम लगा है वो कौन सा लगा है, विंडोज़ लगा है। तो विंडोज़ के बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट डी ओ एस है ना, Windows X P, Windows seven, Windows eight, Windows ten, है ना। ये सब एग्जाम्पल हैं विंडोज़ के ऑपरेटिंग सिस्टम्स के। ओके, आगे आता है डिवाइस मैनेजमेंट। डिवाइस मैनेजमेंट क्या होता है इसके हम लोग बारे में हम लोग समझते हैं। An operating system controls the working of all input and output devices. जो ऑपरेटिंग सिस्टम वो क्या करता है, डिवाइस को मैनेजमेंट, डिवाइस को मैनेज करता है। And operating system controls the working of all input and output devices. जितने भी इनपुट डिवाइसेस होते हैं, इनपुट डिवाइसेस जानते हैं ना, जिससे हम इनपुट देते हैं, जैसे कि कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, ये सारे इनपुट डिवाइस हैं जिससे हम इनपुट देते हैं Computer को। आउटपुट डिवाइसेस जो हमें Computer के द्वारा रिजल्ट मिलता है वो आउटपुट डिवाइस में मिलता है, जैसे monitor, printer, okay, sound speaker, ये सारे आउटपुट डिवाइसेस हैं। तो आउटपुट डिवाइसेस को भी क्या करता है, ये कंट्रोल करता है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस के सारे वर्क, वर्क को, है ना, कंट्रोल करता है। अंडरस्टैंड। मेमोरी मैनेजमेंट भी इसका काम है। मेमोरी, मेमोरी का मतलब समझ में आ रहा है आपको ना? मेमोरी मतलब हम कोई भी चीज़ सेव करके रख सकते हैं। यहाँ पे एम ए नहीं होगा, एम ई होगा, ठीक है। यहाँ पर स्पेलिंग रॉन्ग है, ओके, यहाँ पे ई होगा। An operating system allots the memory space to various application software. ये क्या करता है, allots the memory space to various application software. जितने भी एप्लीकेशन Software होते हैं उसके मेमोरी को ये सेव करके रखता है। It also removes unnecessary files. ये क्या करता है, रिमूव कर देता है जितने भी अननेसेसरी फाइल होते हैं, जो ज़रूरत के फाइल नहीं हैं उनको, to create more space in computer memory, ताकि Computer मेमोरी में ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस को हम लोग क्रिएट कर सकें, ठीक है। फिर क्या आता है, जैसे मान लेते हैं कि आ, आपके Computer में कुछ ज़्यादा फाइल्स हैं जो बेकार के हैं, यूज़ के नहीं हैं, अननेसेसरी हैं, तो उसे क्या करेंगे हम, ये कर, क्या करता है मेमोरी मैनेजमेंट, उसे रिमूव कर देता है, ठीक है, ताकि हम लोगों के पास अच्छा खासा स्पेस बचा रहे। ओके, सिक्योरिटी मैनेजमेंट क्या होता है, an operating system give security to the computer by means of password protection. जिससे मान लेते हैं आपने देखा है कि हमारे मोबाइल में या फिर Computer में पासवर्ड माँगता है, है ना, तो वो पासवर्ड कौन प्रोवाइड करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम ही प्रोवाइड करवाता है अपने सिक्योरिटी मैनेजमेंट के, मैनेजमेंट के द्वारा। अंडरस्टैंड। आगे हम लोग पढ़ते हैं फाइल मैनेजमेंट के बारे में, ठीक है। फाइल मैनेजमेंट क्या होता है उसके बारे में पढ़ते हैं। An operating system consist of track of files regarding creation, deletion, transfer, copy and storage of files etc is an is an organised manner. तो फाइल मैनेजमेंट क्या करता है, हर चीज़, जैसे मान लेते हैं किसी फाइल को क्रिएट करना है, डिलीट करना है, किसी फाइल को ट्रांसफ़र करना है एक जगह से दूसरे जगह, ठीक है, कॉपी करना है, पेस्ट करना है, है ना, ये सारी चीज़ें जो है, यानी कि स्टोरेज का पूरा मैनेजमेंट, ठीक है, जैसे आपका फाइल्स होता है ना स्टोरेज, ठीक है, उसका पूरा मैनेजमेंट करता है ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। उसका नेक्स्ट आता है एप्लीकेशन मैनेजमेंट। तो हम बहुत सारे एप्लीकेशंस का भी यूज़ करते हैं अपने कंप्यूटर्स में, जाते हो आप, जैसे आप भी अपने मोबाइल में भी बहुत सारे एप्लीकेशंस का यूज़ करते हो, तो ये उन सारे एप्लीकेशन को भी मैनेज करता है ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। Types of operating system, operating system के कौन-कौन से टाइप्स हैं उसके बारे में जानते हैं हम लोग, ठीक है। आगे देखते हैं।
देखिए, look at the diagram given on the next page to know the types of operating system. ठीक है, इसके बारे में जानते हैं कि कैसे कैसे ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। ठीक है, only one person can work at a time. For example, जैसे मान लेते हैं कि एक ही पर्सन काम कर सकता है एक समय में, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम में। तो एग्जाम्पल के लिए Microsoft Window and Mac O S. Okay, ये देखो यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम का टाइप दिया हुआ है, single user operating system, multi user operating system, graphical user operating system और कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस। ठीक है, सॉरी ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस और कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे। ठीक है, पहले जानते हैं हम लोग यहाँ पर लैंग्वेज प्रोसेसर क्या होता है। तो लैंग्वेज प्रोसेसर क्या है, जैसे हम लोग जानते हैं कि Computer जो है वो हमारे लैंग्वेज को नहीं समझता, वो मशीन लैंग्वेज को समझता है। इसलिए जो प्रोग्रामर्स होते हैं, जो प्रोग्राम को डिज़ाइन करते हैं, प्रोग्राम रेडी करते हैं, प्रिपेयर करते हैं, वो किस चीज़ का यूज़ करते हैं, वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ करते हैं इसको प्रोग्राम को फीड करने के लिए Computer को। ठीक है, it is an example of system software. ये भी क्या एग्जाम्पल है, लैंग्वेज प्रोसेसर जो है, प्रोसेसर सिस्टम Software का एग्जाम्पल है। This software is obtained by writing programs of computer language, यानी कि सी, सी प्लस प्लस, देखो Computer लैंग्वेज है ये सब। जावा, सी अलग लैंग्वेज है, सी प्लस प्लस अलग लैंग्वेज है, जावा अलग लैंग्वेज है। जब आपको प्रोग्रामिंग बताया जाएगा तो उसमें आपको इन सब चीज़ों के बारे में बताया जाएगा डिटेल में। ठीक है, are the important language of computer, ये इंपॉर्टेंट लैंग्वेज हैं कंप्यूटर्स के। ठीक है, जो सबसे ज़्यादा भी यूज़ होता है वो सी प्लस प्लस है। ठीक है, और, और भी बहुत सारे एडवांस लैंग्वेज हैं। ठीक है, this language are use to write programs that can not be understand by computer directly. ठीक है, तो जैसे मान लेते हैं हमारे लैंग्वेज को डायरेक्टली Computer नहीं समझता, इसलिए इन सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है Computer को, Computer प्रोग्राम्स को प्रिपेयर करने में। ठीक है, यूटिलिटी Software आता है। फिर यूटिलिटी Software क्या है, these are use to perform maintenance of housekeeping work on a computer, मतलब हर तरह का मेंटेनेंस करता है utility software. The table given below show the major utility software and their characteristics. यहाँ पे कुछ दिया हुआ है मेजर यूटिलिटी Software के बारे में और उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं उनके बारे में। ठीक है, तो यूटिलिटी Software का क्या काम है, बैकअप करना। ठीक है, जैसे मान लेते हैं ये क्या करता है, आप रिसाइकल बिन जानते हो, तो हम अगर गलती से किसी भी फाइल को डिलीट कर देते हैं Computer में, तो हम कहाँ से उसे वापस ला सकते हैं, रिसाइकल बिन से। ठीक है, तो ये क्यों, किसकी वजह से पॉसिबल हो पाता है, यूटिलिटी Software में आने वाले जो बैकअप यूटिलिटी हैं उनकी वजह से। ठीक है, it maintains a copy of data on the hard disk. ये क्या करता है, हार्ड डिस्क में कॉपी बना लेता है। ठीक है, that the valuable data is not permanently lost, जो कि क्या होता है, वैल्यूएबल डाटा जो है वो परमानेंटली लॉस्ट नहीं होता है, इसको हम वापस से बैकअप कर सकते हैं। ठीक है, आप जानते हो कि आपके भी मोबाइल में बैकअप का ऑप्शन होता है। जैसे कि मान लेते हैं अगर कोई भी चीज़ हमारा डिलीट हो गया तो हम गूगल ड्राइव से आ, है ना, यहाँ से बैकअप ले सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लेते हैं हमारे हमने वहाँ पर आ, अपना सारा कॉन्टैक्ट सेव बैकअप में सेव करके रखा है गूगल ड्राइव में या फिर जीमेल में, ठीक है, तो हम उसका बैकअप ले सकते हैं सारे कॉन्टैक्ट्स का या फिर फ़ोटोग्राफ्स का या फिर किसी भी चीज़ का, ठीक है, हम बैकअप ले सकते हैं। सेम टाइप से ये काम करता है बैकअप यूटिलिटी। फिर फिर क्या आता है disk defragmentation. It helps in rearranging the files and the blank spaces. ये रीअरेंज करता है फाइल्स को, सारे जितने भी फाइल्स हैं उनको रीअरेंज करता है और ब्लैंक स्पेस को भी रीअरेंज करता है। एंटीवायरस जानते हो आप, वायरस के बारे में तो आप अच्छे से जानते होगे, है ना। अभी लॉकडाउन में आ, हम लोग वायरस की वजह से ही हैं, लेकिन ये वो वायरस नहीं है। ये वायरस, ये वैसे वायरस होते हैं जो हमारे कंप्यूटर को ख़राब कर सकते हैं और हमारे कंप्यूटर के लिए यूज़ भी होते हैं, ठीक है। कुछ अच्छे वायरस भी होते हैं और कुछ ख़राब वायरस भी होते हैं, ठीक है, जो हमारे कंप्यूटर को ख़राब कर सकते हैं, जो अनयूजुअल हैं, ठीक है। आ, एक वायरस जो है वो हार्मफुल हो सकता है कंप्यूटर के लिए, ठीक है। It may destroy your computer, ये कंप्यूटर को डिस्ट्रॉय कर सकता है। To avoid such inconvenience the antivirus software are used. तो कंप्यूटर ख़राब ना हो वायरस की वजह के कारण तो हम एंटीवायरस का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो एंटीवायरस के बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे कि मैक एफी, ए वी जी, अवीरा, ये नॉर्टन, ये सारी कंपनी बनाती है वायरस, एंटीवायरस को, ठीक है। उसके बाद हमने इसके बारे में पढ़ चुके हैं अभी थोड़ी देर पहले, इसके बारे में हम लोग डिटेल के बारे डिटेल में जानेंगे इस चीज़ के बारे में, okay. More than one person can work at a time with multi user operating system. Multi user operating system में हम लोग एक से ज़्यादा लोग एक साथ में काम कर सकते हैं, अंडरस्टैंड। उसके बाद फिर क्या आता है जी you I. Ji you आई का मतलब क्या होता है, graphical user interface, understand. As the name suggest such operating system use icons. तो ये ऐसे जैसे कि नेम में बताया गया है, ये जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो कैसे यूज़ करता है, वो आइकन का यूज़ करता है, ठीक है। देखो ये ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस का एग्जाम्पल, ये सब देखो आइकन्स है ना, ये देखो छोटे छोटे आइकन्स हैं। तो एक्चुअली इसमें क्या करते हैं हम लोग, बस आइकन्स में क्लिक करते हैं और ये फाइल ओपन हो जाता है, ठीक है। <clears throat> देखो ये आइकन्स हैं, यहाँ पे आइकन्स बने होते हैं और हम बस जो भी अगर कमांड देना है तो इस आइकन में क्लिक करते हैं माउस के हेल्प से और ये आइकन ओपन हो जाता है, ठीक है। लेकिन उसके बाद आता है कैरेक्टर, कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस, ठीक है। ये कैरेक्टर यूज़र इंटरफेस में क्या होता है, हम लोगों को हर चीज़ टाइप करके उसे कमांड देना होता है। अगर इनपुट हमें कोई भी इनपुट देना है, कोई भी कमांड देना है तो टाइप करके देना होगा, ठीक है। यही डिफरेंस है इन दोनों में, ठीक है। यानी कि ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस और character user interface. Character user interface में हम लोग टाइप करके देना होता है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में पिक्चर बना होता है, ठीक है।
उसके बाद आता है एप्लीकेशन Software. एप्लीकेशन Software क्या होता है? एप्लीकेशन Software वे सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जो हम स्पेशली यूज़ करते हैं अपनी आ, अपने पर्पस के अकॉर्डिंग, ठीक है। The set of programs developed by programmers to perform specific task that is calculations, analyzing figures, ये सारी चीज़ों का काम करते हैं जो प्रोग्रामर्स डेवलप करते हैं एप्लीकेशन Software को, ठीक है। जैसे कैलकुलेशंस करने के लिए, analyzing figures, arranging data in different forms, maintenance of payroll system, ये सारी चीज़ों का काम करते हैं, जैसे रिजर्वेशन वगैरह, है ना, in different area that is is known as application software. These can further be divided into two categories, general purpose application software and specific person purpose application software. ये दो टाइप हैं एप्लीकेशन Software के, ठीक है। तो सबसे पहले जानते हैं हम लोग इसके बारे में, general purpose application software, understand. आगे पढ़ते हैं। तो जनरल पर्पस एप्लीकेशन Software जो है वो क्या किस लिए यूज होते हैं? देखो, the set of program, the set sorry general purpose application software are developed for the general purposes and requirements. ये जनरल पर्पस के लिए यूज होता है और लार्ज नंबर ऑफ पीपल, जो कि ये बहुत सारे लोग इसका यूज लगभग करते ही हैं, जैसे कि work processing software, spreadsheet software, यानी कि वर्क प्रोसेसिंग Software जानते हो ना आप, और फिर स्प्रेडशीट Software यानी कि एम एस एक्सेल वगैरह, जैसे डेस्कटॉप पब्लिशिंग है ना software, database management system, okay, database management system समझ आ रहा है, Software, मल्टीमीडिया, ग्राफिक्स, मल्टीमीडिया में जैसे सॉन्ग, मूवी, वीडियोज़, ये सारे चीज़ आते हैं। प्रेजेंटेशन Software यानी कि एम एस पावर पॉइंट वगैरह चीज़, ये सब इसमें आता है। जनरल पर्पस एप्लीकेशन Software आता है, जिसमें आते हैं जो कॉमन यूज़ होता है, सारे लोग करते हैं, ठीक है, वो आता है आपका जनरल पर्पस ऑपरेटिंग सिस्टम में, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें आता है word processing software. Word processing software क्या होता है? आपने एम एस वर्ड का नाम सुना होगा। एम एस वर्ड जो भी, एम एस वर्ड में हम जो भी काम करते हैं, जैसे मान लेते हैं हमें आ, आपका क्वेश्चन वगैरह जो टाइप होता है एम एस वर्ड में ही टाइप होता है, एम एस वर्ड में ही प्रिपेयर होता है, जो आपको क्वेश्चंस मिलते हैं टेस्ट में, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा है कि एम एस वर्ड में हम लोग क्या करते हैं, वही कहलाता है वर्ड प्रोसेसिंग Software, अंडरस्टैंड। उसके बाद आता है स्प्रेडशीट Software. आपने एम एस एक्सेल का नाम जरूर सुना होगा। तो एम एस एक्सेल वगैरह में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग डेटा को एनालाइज करते हैं, है ना, टेबल मेंटेन करते हैं, कैलकुलेशंस करते हैं, इसमें फार्मूला वगैरह, सम वगैरह बहुत कुछ दिया रहता है, ठीक है। तो फार्मूलाज का यूज़ कर सकते हैं, ये सब चीज़ें होती हैं स्प्रेडशीट Software में, ठीक है। और क्या होता है इसमें, जैसे मान लेते हैं आपने एम एस एक्सेल का यूज़ किया है, एम एस एक्सेल आप अगर नहीं किया है तो आपको बताया जाएगा आ, आपके लैब में, ठीक है, Computer लैब में इसके बारे में, एम एस एक्सेल के बारे में। तो ये स्प्रेडशीट Software के अंदर आता है, ओके। नेक्स्ट आता है desktop publishing software, understand. Desktop publishing software क्या है, जैसे मान लेते हैं कि the software such as Corel Draw, Adobe InDesign, QuarkXPress etcetera help you to combine text with graphical feature to design professional documents like books. यानी कि प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट्स को हम प्रिपेयर कर सकते हैं, जैसे कि बुक तरह, बुक वगैरह। तो यहाँ पे ग्राफिकल फीचर हम लोग को मिलता है, मतलब कि एक तरह का आ, बोल सकते हैं ना, अच्छा बैकग्राउंड मिलता है, ठीक है, ग्राफिक्स के ग्राफिकल फीचर के रूप में, ठीक है। तो न्यूज़ लेटर्स, एडवर्टीजमेंट्स वगैरह हम यहाँ पर प्रिपेयर कर सकते हैं डेस्कटॉप पब्लिशिंग Software में। Understand. Database management system software क्या होता है, आगे देखते हैं हम लोग। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम Software जो कि सेकंड है एग्जांपल। तो ये क्या है, देखो आपने एम एस एक्सेस देखा होगा अपने अपना अपने Computer में, है ना, या फिर स्कूल के Computer में एम एस एक्सेस होता है। तो M S Excel, Access, Oracle और बेस, ये सब एग्जांपल हैं डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में, मैनेजमेंट सिस्टम के, ठीक है, इस टाइप के Software के। You can across databases in form of phone directories and calculators, payrolls, information E T C, ये सब काम कर सकते हैं हम लोग डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में। ओके, इसके बारे में डिटेल हम लोग जानेंगे प्रैक्टिकल क्लास में, लैब में, ठीक है। इसके इसका पूरा एक चैप्टर होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम Software का, ठीक है। फिर आता है multimedia graphics and presentation software, ठीक है। मल्टीमीडिया इसके नाम से आपको समझ में आ जाएगा किस टाइप का Software, मल्टीमीडिया, ग्राफिक्स और प्रेजेंटेशन Software, ठीक है। तो मल्टीमीडिया Software क्या होते हैं, these are use to create animation, ठीक है। इसका यूज़ किया जाता है एनिमेशन को क्रिएट करने के लिए, ठीक है। साउंड, वीडियो, ग्राफिक्स, ये सारी चीज़ें, जैसे मान लेते हैं म्यूज़िक देखना है, मूवी देखना है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आते हैं मल्टीमीडिया Software के अंदर, ठीक है। <clears throat> इसमें क्या आता है, विंडोज़ मीडिया प्लेयर, ठीक है। इसके हेल्प से हम लोग सॉन्ग प्ले कर सकते हैं, मूवी देख सकते हैं, ठीक है। Movie maker and Macromedia Flash, ये सारी चीज़ आते हैं इसके अंदर, ठीक है। फिर आता है ग्राफिक Software. ग्राफिक Software क्या होता है, this software help you to create image like graphs. तो ये हमें हेल्प करता है इमेज क्रिएट करने में ग्राफ की तरह, ठीक है। चार्ट बनाने में हेल्प करता है, लोगोज, जैसे आप जानते हो लोगो यूज़ होता है, ठीक है। आ, मतलब जैसे कि देखो ये लोगो है विंडोज़ मीडिया प्लेयर का, ये वाला, ठीक है। फोटोग्राफ्स, कार्टून्स, ये सब चीज़ क्रिएट कर सकते हैं हम लोग ग्राफिक Software के हेल्प से। एडोब फोटोशॉप, ये एग्जांपल है Adobe Photoshop, M S Paint, Tux Paint, आपने एम एस पेंट जरूर यूज़ किया होगा, ठीक है। AutoCAD are the example of graphic software, understand. फिर आता है प्रेजेंटेशन Software. प्रेजेंटेशन Software का क्या होता है, जैसे आप किसी भी टाइप के प्रेजेंटेशन को क्रिएट कर सकते हो प्रेजेंटेशन Software का यूज़ करके। तो आपने एम एस पावर पॉइंट का नाम ज़रूर सुना होगा। एम एस पावर पॉइंट किस लिए यूज़ होता है, प्रेजेंटेशन Software को बनाने में, ठीक है। यहाँ पर हम स्लाइड्स बना सकते हैं, स्लाइड्स बनाकर और डिस्प्ले कर सकते हैं बड़े स्क्रीन पर और हम अपने चीज़ों को समझा सकते हैं। आ, क्या कहते हैं एक तरीके से बोल सकते हैं जो भी लोग बैठे हैं सामने ऑडियंस को, ठीक है, अपनी चीज़ों को, हमारे पास क्या प्लान है, अपने प्लान को हम डिफाइन कर सकते हैं प्रेजेंटेशन Software का यूज़ करके। तो प्रेजेंटेशन Software में क्या होता है कि पीछे इमेज होता है, उसके ऊपर हम लिख सकते हैं, डिफरेंस बना सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं प्रेजेंटेशन Software में एक प्रेजेंटेशन को तैयार करने के लिए, ठीक है। तो एम एस पावर पॉइंट के बारे में आपको डिटेल में बताया जाएगा आपके लैब क्लास में, ठीक है, जो कि पूरा एक चैप्टर है M S power point. Okay, next आता है specific purpose application software. This software are popularly known as the customized software, इसे कस्टमाइज Software भी कहते हैं। Okay, these are developed to achieve some specific targets. इसका यूज़ होता है, आ, इसका डेवलप किसको, किस लिए डेवलप किया गया है, स्पेसिफिक टारगेट्स को अचीव करने के लिए, ठीक है। Therefore these are designed specially for organisation और एन इंडिविजुअल। ये किसी खास इंसान के द्वारा कोई ऑर्गेनाइजेशन डेवलप करती है इस तरह के एप्लीकेशन Software को। समझ में आ रहा है ना, ये इंडिविजुअल, ये सबके लिए यूज नहीं होता है, ये आ, जिनको ज़रूरत होता है वो खुद आ, इनको डेवलप करवाते हैं वो लोग। पेरोल सिस्टम, रिजर्वेशन सिस्टम, ये सारी चीज़ें use at railway station and airport. जैसे रिजर्वेशन सिस्टम हर जगह तो यूज नहीं होगा, वो कहाँ यूज होगा, रेलवे सिस्टम में, रेलवे स्टेशन में और एयरपोर्ट्स में ही। Billing system use at various malls. Billing system जो आपने देखा है कि मॉल में परचेस करने के बाद कोई भी हम आ, जैसे मानते हैं कोई भी हम सामान परचेस कर रहे हैं तो हम लोग उसको क्या करते हैं, वहाँ पर बिलिंग करवाए जाते हैं। तो बिलिंग करने के लिए वो जिस Software का यूज़ करते हैं वो क्या होता है, स्पेसिफिक पर्पस एप्लीकेशन Software होता है। वो सब इसका यूज़ सब लोग नहीं करते, ये लोग खुद से क्रिएट करवाते हैं अपने स्टाइल से, ठीक है। Are the examples of specific purpose application software. Understand? I hope कि आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आया होगा और ये चैप्टर यहाँ पे ही ख़त्म होता है। So thank you very much, bye bye.